हलो दोस्तों आज मैं explain करूंगी alien boy और human girl की love story का part 12 तो चलिए video start करते हैं पार्ट 12 की starting past scene से होती है जहां दिखाया जाता है जैसे ही हर life में होयान 25 की होती उसकी death हो जाती पर उसकी death के time Helen हमेशा उसके साथ होता पर इस बार वो इस तरह की ending नहीं चाता now scene present में आता है Helen ready होता है गवान पी के parents से मिलने जाने के लिए और उनसे गवान पी और अपनी शादी की बात करने के लिए गवान पी है Helen को समझाती है तो इस तरह मेरे parents से बात करना उनके सामने ऐसे behave करना और ब्ला ब्ला गवान पी ने कौन और श्यान से old clothes पहनने को कहा था तो जब वो उनके clothes देखती है जो कि बहुत अच्छे होते हैं तो वो पूछती है क्या ये तुम्हारे पुराने वो कहते हैं हाँ गवान पी कहते है पुराने कपड़ों का मतलब होता है कि तुम्हारे कपड़े कई बार दुले हो दुल दुल के घिस गए हो वो दोनों कहते है पर हमारे पुराने कपड़े तो यही है गवान पी कहते है चलो ठीक है इची से काम चला लेंगे फिर कौन और उन दोनों को गिफ्ट दिखाते हैं जो उन्होंने गवानपी के पैरेंट्स को देने के लिए तेयार किये हैं उन गिफ्ट में हैलन की कंपनी के शियर्स डाइमाइंड जूइलरी होती है गवानपी कहती है यह सब की जरूरत नहीं है तुम बस नॉर्मल फ्रूट्स वगेरा लेकर चलू फिर गवानपी हेलन का हाथ पकड़ती है और उसे अपने घर ले जाती है हेलन को रूषियांस के चल्दी से फ्रूट्स लेकर आओ नेक्स सीन हम गवानपी के घर का देखते हैं जहां हेलन कोण और शियान के साथ होता है उन लोगों की बैठने की स्टाइल देते हैं पर मॉम कहती है अभी तुम दोनों को मिले कुछ टाइम ही हुआ हमें पता भी नहीं है तुम किस तरह के परसन हो हमें यह भी नहीं पता कि तुम गवानपी के लिए सई हो या नहीं गवानपी बहुत सीधी लेटी है कोई भी उसे हट करके चला जाता है और वो किसी क को हट नहीं करते हैं इसलिए हमे गवान पी के लिए ऐसा लड़ क्या इसे हमेशने प्रोटेक्ट करें हमेशने खुश रख़ए हैं का मैं हमेशने प्रोटेक्ट करूंगा और उसे खुश रखंगा हैलम की बाद से गवान पीप बहुत सेटिसफाइड होती है उसकी माम कहती है शादी से पहले तुम दोनों इंगेजमेंट कर लो जिससे शादी तक तुम दोनों एक दूसरे को अच्छे से जान लोगे मॉम की हां किर्टेई वहां सब खुश हो जाती है नेक्स टेव वांग कोई एक्ट्रे जाने भी मिल चुके हैं वो कहती हैं फिर वह वांग को हैल्प करने के लिए उस एक्ट्रेस के घर का कार्ड दे देता है जिससे वो उसके घर में जाकर उसके बारे में इंफॉर्मिशन ले सके इधर क्वान और श्यान हमेशा की तरह श्यावजू के साथ होते हैं तभी वहा यूमन नहीं हो यह मैंने पता ऐसे लगाया कि बच्पन से ही श्यावजू के फ्रेंज यूमन नहीं बलकि एनिमल्स हैं इस वज़े से मुझे लगता है तुम दोनों हूमन नहीं हो गवान और श्यान टेंशिन फ्री होते हैं कि श्यावजू के डैट बस मजाग कर रहे थे उन्हें सच नहीं पता राग की टाइम हेलन गवान पी को वर्ट से घर लेने चाता है रास्ते में वो गवान पी से कहता है शादी के बाद मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करने के लिए बॉडिगार्ट रखूंगा गवान पी कहती है बॉडिगार्ट की क्या जरूरत तुम तो मेरे साथ हूँ हेलन कहता है अगर कभी एक्सिडेंटली मुझे कुछ हो जाए तो वो तुम्हें प्रोटेक्ट कर सके गवान पी कहते है तुम ऐसा नहीं कहो तुम्हें कुछ नहीं होगा तुम 900 नहीं वेज से जी 55 १ को महीं बतता कि वह ऐसा क्यूं बोल रहा है जिस वज़े से वोजाव को बना बताये अपने बैग में रिकॉर्डर चालू कर लेती उसकी बाते रिकॉर्ड करने के लिए जाओ सबसे पहले उसे नेकलेस्ट करता है वांग कहती है मैं गिफ्ट नहीं ले सकती मैंने तुम्हारा इंविटेशन इसलिए एकसेप्ट कर लिया था क्योंकि तुमने मेरी हैल्प की उस एक्ट्रेस का इंटर्व्यू लेने में जाओ उसे अपनी बातों में फसा लेता है और कहता है तो मेरा गिफ्ट आज एकसेप्ट कर लो फिर मैं तुमसे पूछ करी तुम्हें गिफ्ट दूँगा तो वांग गिफ्ट ले लेती हैं फिर वो दोनों ड्रिंक करते हैं वांग ड्रंक हो जाती है तो जाओ उसे अपने घर ले कि और मैं तुमसे तुम्हारी आइडेंटी बगेरा के बारे में कुछ नहीं पूछूंगी जाओ उसे हग कर लेता है पर जब वांग उसे किस करने की कोशिश करती है तो वो दूर हो जाता है और उसे उसके रूम में छोड़ाता है नेक्स टेज जब वांग जाकती है तो वांग केती है मुझे तुम पर ट्रस्ट है जाओ कहता है मैंने ही चाता कि हमारी रिलेशन्शिप की बज़े से तुम्हारा वर्क डिस्टर हो इसलिए मैंने तुम्हारे लिए कोई इंफॉर्मेशन तयार किया जो तुम्हें आफिस में मिल जाएगी वो कहती है ठीक है दैन जालिन उसे सौरी कहता है उसके बर्क प्लेस पर मिलने के लिए गौन पी कहती है कोई बात नहीं वैसे जो मेरी मौम ने तुमसे पैसे लिए हैं वो मैं तुम्हें जल्दी ही वापस दे तूँगी जालिन कहता है इस ओके मैं यहां तुमसे कुछ बात करने आया हूं गौन कहती है वो बस मिसंडरस्टेंडिंग थी हैलन बहुत अच्छा है फिर गवान भी पूस्ते है तुम्हारे और त्यांशिन के बीच क्या हुआ जयालिन बताता है हमारे बीच हमेशा जगड़ा होता रहता है मुझे समझने आया कि अमेरीका जाते यह सब क्यों हो गया फिर व मुझे थोड़ा टाइम दो मैं यह आंसर अभी नहीं दे सकती और फिर वो जाने लगती है जयालिन उससे कहता है अगर तुम्हें मेरी कभी भी जरुवत हो तुम मुझे बता सकती हो मैं तुमारी हेल्प करूंगा गवान पी बिना कोई जवाब दिये वहां से चली जाती है और वापस ऑफिस में आ जाती है ऑफिस में प्रिंसेस जवान का असिस्टेंड आता है डिलेवरी बॉय बनकर और वो वांग को कुछ फोटोस देकर जाता है जो उसके लिए जाओने भेजे होते हैं वो किसी एक्टरेस की परसनल राइफ से रिलेटेड होते हैं वांग को द परस्टिंग वीडियो उसकी नोटिफिकेशन मिलते रहें